आज मैं आपको ऐसे दो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स के बारे में बताने वाला हूं जिन्होंने पास्ट में कंसिस्टेंटली निफ्टी फिफ्टी को शानदार तरीके से बीट किया है एंड जो अपनी लार्ज कैप कैटेगरी के टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड्स हैं। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कौन से हैं वो दोनों म्यूचुअल फंड्स जिसमें आप भी अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। दोस्तों, personal finance, stock market and mutual funds के बारे में हर हफ्ते कुछ नया सीखना चाहते हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमें जल्द से जल्द वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स की फैमिली पूरी करनी है। तो आज ही मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाओ एंड पोस्ट नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर देना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप लार्ज कैप कैटेगरी में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो तो लार्ज कैप एक ऐसी कैटेगरी है जो सबसे कम रिस्की मानी जाती है स्मॉल कैप और मिड कैप के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पर आपका पैसा सिर्फ इंडिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज में इन्वेस्ट होता है, जिस वजह से लार्ज कैप फंड्स में आपको काफ़ी स्टेबिलिटी देखने मिलती है एंड काफ़ी सस्टेनेबल रिटर्न्स जनरेट करके देते हैं ये आपको लॉन्ग टर्म पीरियड में, वो भी काफ़ी कम रिस्क के साथ, क्योंकि ये टॉप हंड्रेड कंपनीज डूबने के चांसेस बहुत कम है। एंड रिसेशंस के वक्त तो ये फंड्स और भी बेहतर हैं क्योंकि ये बड़ी कंपनीज है तो ये ज़्यादा नहीं गिरती है और साथ ही वोलेटिलिटी भी काफ़ी कम रहती है लार्ज कैप फंड्स में। So now let's find two best large cap mutual funds, जिसके लिए मैं आपको ले चलता हूं अपनी स्क्रीन की तरफ। सो, ये है टिकर टेप का वेबसाइट, आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। मैंने ऑलरेडी लॉगिन करके रखा हुआ है। अपर लेफ्ट कॉर्नर में आपको एक एरो दिख जाएगा, यहाँ सिलेक्ट करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे। आप stocks, E T Fs, indices, mutual funds कुछ भी यहाँ पर चेक कर सकते हो एंड आप stock की स्क्रीनिंग भी यहाँ कर सकते हो, लेकिन हम फिलहाल यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं म्यूचुअल फंड स्क्रीनर। यहाँ एक फिल्टर ऑलरेडी अप्लाइड है जो कि ग्रोथ फंड्स का है, आप देख सकते हो, क्योंकि हमें बाकी दो की जरूरत नहीं है। हम सिर्फ ग्रोथ फंड से पिक करने वाले हैं। And now you guys can see हमारे पास total thirteen hundred and sixty one mutual fund options available है इन्वेस्ट करने के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा है। एंड हमें इनमें से शॉर्ट लिस्ट करने हैं दो top large cap mutual funds. तो अब हम जाएंगे कैटेगरी के अंदर एंड यहाँ इक्विटी में जाएंगे। इक्विटी में आप सब कैटेगरीज चेक करोगे तो यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे लार्ज कैप फंड की कैटेगरी। तो लार्ज कैप फंड सिलेक्ट करने के बाद जो हमारे पास ऑप्शंस बच जाते हैं वो हैं thirty one options. So after this कुछ और फिल्टर्स भी हम ऐड करेंगे। यहाँ पर सिर्फ three year C A G R का ऑप्शन दिया हुआ है, फाइव ईयर नहीं है, तो हम five year C A G R भी ऐड कर लेंगे। And if you want then you can add ten year C A G R option as well, but मैं फिलहाल इसको कंसिडर नहीं करूँगा। हम यहाँ पर अल्फा ज़रूर ऐड कर लेंगे क्योंकि वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। Then हम जाएंगे रिस्क में। रिस्क में वोलेटिलिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट पैरामीटर है जिसको हम ऐड कर लेंगे। Then हम जाएंगे रेशियोज़ में। रेशियोज़ के अंदर हम ऐड करेंगे शार्पे रेशियो जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। And after adding all of this just select done. अब हम इन फिल्टर्स में कुछ मॉडिफिकेशंस करेंगे, जैसे कि यहाँ ए यू एम हमें चाहिए सिर्फ टू थाउजेंड करोड़ से ऊपर, ऐसे ही फंड्स हमें चाहिए जिनका A U M two thousand crore से ज़्यादा हो, ताकि हमें लिक्विडिटी के कोई भी इश्यूज ना आए। सो आफ्टर डूइंग this अब जो हमारे पास रिजल्ट्स रह गए हैं वो है थर्टीन। थर्टी वन से ये डाउन हो चुका है थर्टीन पर। एंड इसको और कम करने के लिए हम three year C A G R में चेंज करेंगे। यहाँ माइनस सेवेंटी नाइन की जगह हमें चाहिए ऐसे फंड्स जिन्होंने लास्ट थ्री ईयर में फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा का C A G R return generate करके दिया है।
So now it has come down to twelve. अब five year C A G R में भी हम वैल्यूज चेंज कर देंगे। हमें ऐसे फंड चाहिए जिन्होंने लास्ट फाइव ईयर में ट्वेल्व परसेंट से ज़्यादा का सी ए जी आर जनरेट करके दिया हो। आफ्टर सिलेक्टिंग this हमारे पास बच जाते हैं सिर्फ तीन म्यूचुअल फंड्स। एंड अब हमारे लिए और भी आसान हो चुका है इन तीनों फंड्स में से दो टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड्स ढूंढ निकालना। ये तीनों ही फंड्स ऐसे हैं जिन्होंने लास्ट फाइव इयर्स में ट्वेल्व परसेंट से ज़्यादा का सी ए जी आर जनरेट किया है एंड लास्ट थ्री इयर्स में फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा का। So we guys can clearly see कि इन फंड्स ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जनरेट करके दिए हैं पास्ट में, लेकिन साथ में अब हमें ये देखना है कि क्या ये सारे ही फंड्स अपना रिस्क अच्छे से एडजस्ट कर पा रहे हैं या नहीं। तो उसके लिए हम यहाँ पर शार्पे रेशियो की वैल्यूज चेंज करेंगे। हमें सिर्फ ऐसे फंड्स चाहिए जिनका शार्पे रेशियो पॉजिटिव हो। जितना ज़्यादा पॉजिटिव शार्पे रेशियो होगा किसी भी फंड का, उतने ही बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स वो फंड हमें जनरेट करके देता है। तो यहाँ पर ज़ीरो हम इंसर्ट कर लेंगे एंड ये सिलेक्ट करने के बाद हमारे पास आ चुके हैं हमारे top two large cap funds, जिन्होंने पास्ट में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स तो दिए ही हैं, लेकिन साथ ही अपना रिस्क भी अच्छे से एडजस्ट किया है। अब अगर आपको इन दोनों फंड्स में से भी सिर्फ एक फंड पिक करना हो तो वो आप कैसे करेंगे, उसके लिए हम बाकी पैरामीटर्स देखेंगे। हम देखेंगे अल्फा एंड वोलेटिलिटी दोनों ही फंड्स का। And here you guys can see सबसे ज़्यादा alpha Nippon India large cap fund का है। जितना ज़्यादा अल्फा किसी भी फंड का रहेगा उतना बेटर वो परफॉर्म करता है। एंड वोलेटिलिटी ऑलमोस्ट सेम है दोनों ही फंड्स की। अगर शार्पे रेशियो की बात करें तो वो भी सबसे ज़्यादा Nippon India large cap fund का है, यानी ये फंड कंसिस्टेंटली बहुत अच्छे रिटर्न्स जनरेट करके दे रहा है, वो भी बेटर रिस्क एडजस्टमेंट के साथ। तो अगर आपको सिर्फ एक फंड पिक करना हो तो आप Nippon India large cap fund के साथ जा सकते हो, लेकिन अगर आपका पोर्टफोलियो साइज बहुत बड़ा है एंड आपको दो लार्ज कैप फंड्स चूज करने हैं तो आप ये दोनों ही फंड्स कंसिडर कर सकते हो इन्वेस्टमेंट के लिए। सो ये थे top two large cap mutual funds जिसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। एंड अगर म्यूचुअल फंड्स के साथ आप एक अच्छा stock पोर्टफोलियो भी ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो जरूर देख लेना। इसमें मैंने एक शानदार Smallcase stock पोर्टफोलियो के बारे में बात करी है जिसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। इसका लिंक ऊपर आई बटन में भी पॉपअप हो रहा होगा, तो ये वीडियो जरूर देख लेना। और स्टॉक्स एंड म्यूचुअल फंड्स के अलावा दूसरे जितने एसेट क्लासेस हैं जहां पर मैं अपना पैसा इन्वेस्ट करता हूं, उन सभी ऐप्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप मेरा रेफरल लिंक यूज करके भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं and by doing that indirectly you will support my channel as well. और अगर ये वीडियो आपको वैल्यूएबल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, एंड नहीं लगा हो तो बता दो क्या इंप्रूव कर सकता हूँ मैं। एंड इसके अलावा भी और कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं सबका रिप्लाई करूँगा, या फिर मेरे इंस्टाग्राम पर भी आकर आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। So till then take care and bye bye guys, see you guys in the next video.